हेलो दोस्तों, लो जी, welcome back to my YouTube channel. Beautiful day, beautiful weather और beautiful topic, very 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 informative. क्योंकि गाइस बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चन आते हैं, International students की अगर मैं बात करता हूं कि हाँ जी भाई हम तो अलाउड हैं जी आ बीस घंटे काम करने के लिए पर वीक, ठीक है। लेकिन कुछ लोगों के ये क्वेश्चन आते हैं गाइस कि हाँ जी भाई इस बार मैंने बाईस कर लिए, इस बार मैंने छब्बीस कर लिए, इस बार मैंने अट्ठाईस कर लिए, इस बार मैंने पंद्रह ही किए हैं, इस बार मैंने ज्यादा कर लिए, तो भाई मुझे क्या वर्क परमिट लेने में दिक्कत होगी? ऐसा तो नहीं कि भाई मेरा स्टडी परमिट कैंसिल हो जाएगा, ऐसा तो नहीं कि हाँ जी भाई मुझे वर्क परमिट नहीं मिलेगा, ऐसा तो नहीं भाई कि मुझे पीआर के लिए दिक्कत आएगी। वो सारी चीजें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस बहुत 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 एक इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है, क्योंकि एक स्टूडेंट नहीं भाई बहुत सारे स्टूडेंट्स के यही क्वेश्चन होंगे फॉर श्योर। और धड़ाधड़ भाई इंस्टाग्राम पे इवन ना यूट्यूब की वीडियोस पे भी ये क्वेश्चन है, क्योंकि मैंने गाइस काफी वीडियोस डाली हुई हैं इसको लेके, क्योंकि मैंने बताया था कि हाँ जी कौन से स्टूडेंट्स हैं जो फुल टाइम काम कर सकते हैं, कौन से स्टूडेंट्स हैं जो पार्ट टाइम ही कर सकते हैं, मतलब ट्वेंटी आवर्स पर वीक ही कर, कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको उसमें भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो आप गाइज वापिस जाके मेरी वीडियो चेक कर सकते हो, आपको मिल जाएगी वो इजीली वीडियो, ठीक है जी। चलो गाइज आज का टॉपिक का यहाँ से स्टार्ट करते हैं। बात स्टार्ट होती है जी, एक International student यहाँ पे आया, ठीक है जी। अब उसको भाई मान लो कहीं पे एक रेस्टोरेंट में जॉब मिल गई एक्स वाई जेड, चलो जी ठीक है। अब रेस्टोरेंट वालों ने बोला कि भाई हमें चलो ठीक है जी आप स्टूडेंट हो, आप बीस घंटे अलाउड हो, ठीक है, चलो ठीक है जी हम आपको इतने घंटे दे देंगे, फेयर इनफ। अब भाई क्या होता है जब आप कहीं पे काम करने लग जाते हो ना, तो कभी कभी यार आधा घंटा एक घंटा ऊपर नीचे वो शिफ्ट के दौरान हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप, आप क्लोजिंग कर रहे हो, ठीक है, वहां पे आपका आधा घंटा एक घंटा एक्स्ट्रा लग गया, ठीक है जी, और आपको उन्होंने स्केड्यूल किया था बीस घंटे के लिए और आपके इक्कीस हो गए। फिर मान लो दो तीन दिन आपने हफ्ते में क्लोजिंग कर दी तो भाई आपका हो गया बाईस से तेईस घंटे हो गए पर, पर वीक। अब भाई उसके दिमाग में क्या हुआ स्टूडेंट के, उसके दिमाग में आया भाई ये तो मेरे बीस घंटे से ज्यादा हो गए, ऐसा तो नहीं भाई कि मुझे वर्क परमिट नहीं मिलेगा क्योंकि सिन पे है सारा कुछ, ठीक है, ऐसा तो नहीं कि मुझे भाई फिर पीआर में दिक्कत आएगी, ऐसा तो नहीं मेरा स्टडी, स्टडी परमिट ये, आ, ये टर्मिनेट कर देंगे, ठीक है। तो भाई वो चीजें जो कि एक फेयर क्वेश्चन है गाइस, हम नए आते हैं वैसे भी थोड़े नर्वस होते हैं, ठीक है, और इन चीजों का हमें डेफिनेटली ध्यान देना ही चाहिए और बनता भी है गाइस। जब उन्होंने बोला है कि भाई बीस घंटे ही काम करने हैं तो आपको बीस घंटे ही काम करना चाहिए, मेक सेंस राइट। बट मैं आज आपको गाइस डिस्कशन बता देता हूं इस चीज की, मैं आपको गाइस इस चीज के लिए हम डिस्कस कर लेते हैं, इस बात को थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। देखो जी वैसे तो officially you can work twenty hours per week being an international student, ठीक है जी। तो जो अगर आप उस पॉलिसी में नहीं आते जो उन्होंने इमिग्रेशन वालों ने पहले निकाली थी लास्ट ईयर, ठीक है, तो अब जो नए लोग आ रहे हैं देखो जी बीस घंटे ही कर सकते हो पर वीक, इसमें कोई डाउट नहीं है।
ठीक है जी। बट अगर मान लो किसी दिन आपके भाई 22 हो गए किसी हफ्ते, मान लो किसी हफ्ते 23 हो गए, या फिर क्या होता है गाइस कभी कभी कि भाई उन्होंने बोला कि भाई मेरा एक ना कलीग मेरा एक छुट्टी पे चला गया तो बहुत ज्यादा इमरजेंसी है, आपके रेस्टोरेंट ने आपके मैनेजर ने आपको कॉल किया कि हाँ जी भाई आज क्या यार extra शिफ्ट कर लोगे चार घंटे की, पांच घंटे की, छह घंटे की, तो आप सोचोगे सर नहीं नहीं जी मैं तो बीस घंटे अलाउड हूं पर वीक के लिए, मैं नहीं कर सकता। तो भाई देखो एक एक वैसे तो ठीक है आपको बीस से ज्यादा करना भी नहीं है गाइस, लेकिन अगर कभी कभी ऐसा हो गया कि भाई आपके पच्चीस हो गए, छब्बीस हो गए, अट्ठाईस हो गए, ठीक है, it's okay, it's okay भाई, कोई चक्कर नहीं है। जो लोग कहते हैं कि भाई इक्कीस बाईस तेईस घंटे हो गए, it's okay, it's okay भाई, कोई इतना भी आपके वो नहीं है कि आप आप ही भी उस चीज के लिए वो कह रहे हैं कि हाँ जी भाई मतलब बीस के बाईस हो गए तो भाई बहुत बड़ा डील हो गया। हाँ वो एक अलग बात है कि हाँ मतलब don't make it a habit, ऐसा ना हो कि हाँ हाँ हर हफ्ते लगे पड़े हो तीस तीस घंटे करने, हर हफ्ते लगे पड़े हो चौबीस चौबीस घंटे, ठीक है, हर हफ्ते लगे पड़े हो छब्बीस छब्बीस घंटे, वो उसको एक रेगुलर बेसिस पे मत बनाओ, ठीक है। कभी कभी आपके बाईस घंटे हो गए, कभी कभी अट्ठाईस हो गए, लाइक कभी है ना, कभी इमरजेंसी आ गई तो आपने कहा ठीक है मुझे एक extra शिफ्ट करनी पड़ेगी, तो भाई वो आपको थोड़ा बहुत अपने एम्प्लॉयर के हिसाब से चलना पड़ेगा, वो आपको ही पता है, आपकी जॉब है चाहे पार्ट टाइम है, बट थोड़ा बहुत आपको इतना कोऑपरेट करना पड़ता है भाई, सब करते हैं, ठीक है, करना पड़ता है, राइट, मेक सेंस। तो गाइस इसमें ये चीजें होती हैं कि भाई अगर बाईस के बीस के कभी कभी आपके इक्कीस बाईस तेईस हो गए कभी कभी, it's fine, आपको घबराने की जरूरत नहीं है भाई, it's fine. हाँ कभी कभी मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ गाइस, कभी ऐसा हो गया कि हाँ जी अब आप रिपीट ही करी जा रहे हो, आपने उसको एक हैबिट बना ली है कि भाई आप छब्बीस तीस छब्बीस तीस चालीस घंटे करी जा रहे हो regular, then it's a big deal, then it is a huge deal. क्योंकि अगर ये फिर आपका वो देखेंगे सिन पे सारा रिकॉर्ड और फिर आपको दिक्कत होगी भाई वर्क परमिट के लिए, और वर्क परमिट पे वर्क परमिट के लिए दिक्कत होगी तो आपको भाई फिर पीआर कैसे मिलेगी, राइट। तो इसको ना भी very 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 difficult in that case. But हाँ अगर कभी कभी ये चीजें हो रही हैं कोई बात नहीं, आप थोड़ा एम्प्लॉयर के साथ कोऑपरेट कर सकते हो एंड इतना कोई गाइस उसमें वरी करने की जरूरत नहीं है। You should be safe, मेरे accordingly you should be safe, ठीक है। तो गाइस टेंशन नहीं लेनी, ਚੱਕੀ ਰੱਖੋ ਕੰਮ, ਬਸ ਚੱਕੀ ਰੱਖੋ गाइस। बीस घंटे ਦੇ ਬਾਈ ਘੰਟੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਦੇ ਕਦੇ, it's fine. बीस ਦੇ ਚੌਵੀ ਘੰਟੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਦੇ ਕਦੇ, it's fine, ठीक है। हैबिट ना बनाओ, ठीक है, क्योंकि ਕਦੇ ਕਦੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਦਿਨ ਆਣਗੇ गाइस कि बीस घंटे से आप कम भी आपको मिलेंगे, लाइक कभी सोलह घंटे सतारह घंटे। बाकी जी रीडिंग वीक तो है ही भाई, रीडिंग वीक में ਚੱਕੋ ਕੰਮ यार, कोई चक्कर ही नहीं है। फिर आपकी ब्रेक होती है भाई, फुल टाइम काम करो यार, कोई चक्कर नहीं। फुल टाइम मतलब जितने मर्जी घंटे काम करो, मेक श्योर कि आपको ओवर टाइम वगैरह मिलता रहे, ठीक है, अगर आप ओवर टाइम करते हो, राइट। तो ये चीजें थी जी, मैंने सोचा आपकी आप लोगों के साथ शेयर कर दूं, आपको तसल्ली से बता दूं कि हाँ जी भाई, अगर आप 20 घंटे के अलावा हो तो कैसे आप मैनेज कर सकते हो, फुल टाइम कब करना है, या तो भाई देखो ऑन कैंपस जॉब ले लो यार, उसमें वही कोई चक्कर नहीं है, फिर 20 घंटे वाली लिमिटेशन का कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। या फिर रीडिंग वीक आती है भाई, उसमें दबा के काम कर लो, ठीक है। या फिर सेमेस्टर के बीच में ब्रेक होता है, दबा के काम कर लो भाई, कोई चक्कर नहीं है। या फिर जैसे आपका ब्रेक होता है ना दो सेमेस्टर्स के बीच में, ठीक है, तो उसमें आप काम कर सकते हो। मेरा चार महीने का ब्रेक था भाई, भाई मैंने तो दबा के काम किया, ठीक है, उसी से मेरी फीस निकली, उसी से सब कुछ हुआ, ठीक है। तो वो एक फायदा रहता है, बहुत बड़ा फायदा। मेरी सिक्योरिटी की जॉब थी गाइस, मैं पार्ट टाइम करता था जब, ठीक है, तो मैंने तो भाई दबा के काम किया। सिक्योरिटी की बारह बारह आठ आठ दस दस घंटे की शिफ्ट मिल जाती है, तो भाई वो ईजी हो जाता है बहुत ज्यादा, ठीक है। तो आई कैन रिलेट, क्योंकि मैं भाई उसी सिचुएशन से निकला हुआ हूँ, मेरे दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन थे, तो आई कैन अंडरस्टैंड कि आप लोगों को कैसा फील होता होगा ऐसी सिचुएशंस में आके। तो मैं आपको गाइज बिल्कुल सही एडवाइस दे रहा हूँ, ठीक है। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अपनी जर्नी को एंजॉय करो, सीखो, लर्न करो, स्किल्स इनकलकेट करो जितनी भी हो सकती है, कंपटीशन से बाहर निकलो, वो चीज करो जो थोड़ी यूनिक हो, क्योंकि आने वाले टाइम में गाइस कंपटीशन और भी ज्यादा होने वाला है, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा स्टैंड आउट करना चाहते हो क्राउड से, तो आपको guys you need to do something about it, ठीक है। आपके पास वो होना चाहिए जो दूसरों के पास नहीं है, ठीक है। तभी गाइस एम्प्लॉयर फिर थोड़ा आपके पास आपके आपसे इंप्रेस होगा, तभी वो सोचेगा कि हाँ जी भाई हमें ये एम्प्लॉय चाहिए अपनी कंपनी में, ठीक है। तो थिंक अबाउट इट, मेहनत करते रहो गाइस, एंड बाकी वो डेडिकेशन, डिटर्मिनेशन, जज्बा रखो गाइस कुछ करने का, ठीक है। तो ये कंट्री का ही बहुत कुछ देती है, बट हाँ मेक श्योर कि हाँ आप जो आपका एम्प्लॉयर एक्सपेक्ट कर रहा है, जो मार्केट एक्सपेक्ट करती है, जो मार्केट की डिमांड है, आपके पास वो चीजें होनी चाहिए, राइट। चलो guys, I will see you next time with another topic and discussion. And stay safe, stay calm. ऐसी गाइस चैनल को सपोर्ट करते रहना, धड़ाधड़ लोग सपोर्ट कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं गाइस, सब्सक्राइब करें चैनल को जिन्होंने नहीं किया।